मेरठ kawad yatra को लेकर सुरक्षा व्यवस्था में जुटा पश्चिमी यूपी पुलिस प्रशासन। एडीजी जोन डीके ठाकुर ने कहा है कि आसपास के राज्य के सभी वरिष्ठ अधिकारियों के साथ समन्वय चल रहा है, बैठक चल रही है। kawad yatra को सुरक्षित संपन्न कराने के लिए मेरठ पुलिस तैयार है। और क्या कुछ कहा सुनिए।
यात्रा को लेकर के पुलिस की अगर व्यवस्थाओं की बात की जाए, त्रिनेत्र सभी चप्पे चप्पे पर अपनी निगाह बनाए हुए है। दूसरी तरफ अगर बात की जाए पुलिस की तरफ से किस तरह से व्यवस्थाएं की जा रही हैं, मुख्यमंत्री का साफ निर्देश है आ, किसी भी आ, जो कांवड़ यात्री है उसको दिक्कतों का सामना ना करना पड़े, चाक चौबंद व्यवस्था रहे, सुरक्षा की व्यवस्था रहे। हमारे साथ हैं एडीजी सर, आ, kawad yatra को लेकर के kawad yatra शुरू होने वाली है, किस तरह से व्यवस्था पुलिस की तरफ से की जा रही है?
हमारा समन्वय कांवड़ यात्रा को लेकर के उत्तराखंड, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली के साथ होता है। तमाम अन्य एजेंसी के साथ, रेलवे के साथ समन्वय होता है, तमाम अन्य विभागों के साथ समन्वय होता है। इन्हीं सब इन्हीं सारे समन्वयों को लेकर हमारी मीटिंग देहरादून में हो चुकी है। फिर अलग-अलग जनपदों में डीएम, एसएसपी और सारे विभाग के अधिकारी, सारे विभाग पीडब्ल्यूडी रोड का मरम्मत करना होता है, बिजली विभाग के लोग होते हैं, स्वास्थ्य विभाग के लोग होते हैं, खाद्य सुरक्षा विभाग के लोग होते हैं, सारे विभाग के लोग शामिल होते हैं। सबके साथ अंतर समन्वय बनाकर हम लोग मीटिंग कर रहे हैं, कांवड़ी रूटों का भ्रमण कर रहे हैं। कांवड़िए भी हमारे आपके मालूम ये तीन तरह के आते हैं। एक पैदल यात्री आते हैं जो उनका आना जाना इक्का दुक्का भी शुरू हो गया, लगातार आते रहेंगे। आखिरी चार पाँच दिनों में डाक कांवड़ का ज़्यादा जोर रहता है। फिर तमाम कांवड़ी डीजे लेके चलते हैं, तो उनकी लेके सारी सुरक्षा व्यवस्था, सारी चाक चौबंद व्यवस्था सुनिश्चित हो, इसके लिए हम लोग सारी तरह मीटिंग, सारी तरह कांवड़ रूटों का भ्रमण, सारी व्यवस्थाओं का समन्वय हम लोग लगातार करते चले आ रहे हैं।
सर, सुरक्षा को लेकर के पुलिस एक्टिव है, लेकिन एक त्रिनेत्र की बात इस वक्त सामने आ रही है कि हरिद्वार बॉर्डर से लेकर के और दिल्ली बॉर्डर तक की बात हो, हरियाणा बॉर्डर तक की बात हो, सभी बॉर्डरों तक जो त्रिनेत्र है आपका बड़ा अहम भूमिका निभाता हुआ नजर आ रहा है।
नहीं, त्रिनेत्र ऐप हमारा है, वो तो हमारे सारे जगह काम करिए। त्रिनेत्र ऐप पर हमारे सारे जो अपराधी हैं उनकी कुंडली रहती है, जिससे कि हमारे किसी सीसीटीवी से हमारे पास किसी फोटो आ जाए तो हम पहचान कर लेते हैं कि हमारे पूर्व अपराधों में शामिल लाइन रहा है। लेकिन इसमें जो त्रिनेत्र के अलावा अलग जो व्यवस्था है, हम सीसीटीवी ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में लगाते हैं, लगाएंगे, सीसीटीवी भी लगाते हैं, आईपी कैमरा भी लगाते हैं। और इस बार हम लोगों ने एक्स्ट्रा एक कदम आगे बढ़ के ये किया है कि जो हरिद्वार पुलिस जो सीसीटीवी आईपी कैमरा लगा रहे हैं उनकी विजुअल फीड हमें मिल जाएगी, मुजफ्फरनगर पुलिस को मिल जाएगी, मेरठ को मिल जाएगी। तो हम लोग यहाँ बैठे, यहाँ यहाँ बैठे देख पाएंगे हरिद्वार में कितनी भीड़ है, कितने कांवड़िए हमारे तरफ आ रहे हैं, क्या है नहीं, उसके अनुसार उसका समन्वय कर पाएंगे। हम लोगों ने सबने मिलकर ये तय किया कि हमारा ट्रैफिक डाइवर्जन प्लान क्या रहेगा, जिससे हम लोग एक साथ मिलकर के उसको इम्प्लीमेंट करा सकें। ये हम लोग एक साथ दूसरे के साथ समन्वय रहता है। तो ये सब, सब हम लोग मिल के काम करते हैं, तो उसमें कभी कहीं चूक होने की बात नहीं है और आगे व्यवस्था हम लोग करते रहेंगे। हम लोग के साथ सुनिश्चित करा रहे हैं सबको पहले से जो डीजे लेके चलते हैं, जिनकी सूची हमारे पास है, उनको पहले से हम लोग अवेयर करा रहे हैं कि डीजे की इतनी ही ऊंचाई होनी चाहिए, या इतनी ही चौड़ाई होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
तो kawad yatra को लेकर के मेरठ पुलिस इस वक्त सुरक्षा के पुख्ता इंतजामात कर रही है। हरिद्वार की भीड़ को देखने के लिए मेरठ और मुजफ्फरनगर में कंट्रोल रूम बनाए गए हैं। कैमरे पर त्रिनेत्र की अगर बात की जाए तो कहीं ना कहीं पुलिस के लिए ब्रह्मास्त्र बनकर काम करता हुआ नजर आ रहा है। मेरठ से अतुल शर्मा की रिपोर्ट, news1india।